तीन गार वालों का वाक़या मालूम है सही बुखारी का, कि बारिश हो रही थी, गार में फंस गए, तो बाहर कैसे आए? वो तीनों के तीनों बाहर कैसे आए? उन लोगों ने कहा अल्लाह हमने इतनी नमाजें पढ़ी हमको बाहर निकाल दे। उन लोगों ने कहा कि अल्लाह ताला हमने इतना खैरात किया लोगों को बांटा, बाहर निकाल दे। नहीं, उन लोगों ने सिर्फ अपनी वो नेकियां गिनाई जो हिडन थी, जो किसी को नहीं मालूम थी, सिर्फ उनको मालूम थी और अल्लाह को मालूम थी। और उन नेकियों का ताल्लुक भी खिदमत खल्क से था, सोशल वर्क से था। वो रोज़ा नमाज नहीं था, रोज़ा नमाज तो फ़र्ज़ है, तो करना ही करना है। वो कौन सा बहादुरी काम का, आपने रोज़ा नमाज पढ़ लिया तो कौन सा बहादुरी, तो कर्ज था, करना ही करना था। अरे कुछ ऐसा करो जो करना नहीं था फिर भी आपने किया, जो कंपलसरी नहीं था फिर भी आपने किया, उसमें बड़ा वजन होता है। तो इन तीनों ने अपनी वो नेकियां गिनाई ना, जो ये नहीं करते तो कोई मसला नहीं था, लेकिन उन्होंने किया और करने के बाद उसको छिपाया, किसी को बताया नहीं, गार में फंस गए, उस वक्त सिर्फ अपनी जबान पे लाए और वो भी अल्लाह के लिए, और उसके बाद गार से बाहर निकले, भूल गए। इतने सदियों के बाद हमको किसने बताया? अल्लाह ने हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको बताया, वरना हमें पता भी नहीं चलता कि ये तीन बंदे गार में घुसे थे और गार से कैसे बाहर आए। इन लोगों ने उसका प्रचार नहीं किया, नेकियां की, नेकियों का सिला भी इस दुनिया में मिल गया, लेकिन ना नेकियों का प्रचार किया ना अपने सिले का प्रचार किया। ये खामोशी के साथ की गई ताउन में ये ताकत होती है जो आपको इतनी बड़ी बड़ी मुसीबतों से निकाल सके। इसलिए मेरे भाइयों, हमारे सामने जो मौका है, सामने हम दुख दर्द का इजहार करते हैं, तड़प का इजहार करते हैं, अच्छी बात है, लेकिन उन मौके को गंवाना नहीं चाहिए जो हमारे सामने है। वहाँ अपना माल, अपना इल्म, अपनी ताकत इस्तेमाल करना चाहिए। जितना हो सके अपनी फील्ड पर, अपने समाज में, अपने इलाके में लोगों की मदद करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक दे, आमीन रब्बिल आलमीन।
ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफ़े का ज़रिया भी बने। आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरन।